Hi everyone, this is Robin और एक बार फिर से हम SP Bakshi की अपनी इस बुक को रेफरेंस लेते हुए ADM के सेशन का डिसकेशन करेंगे B से स्टार्ट होने वाले ADM का ये हमारा फिफ्थ पार्ट होगा अभी तक मैंने आपके साथ चार पार डिसकेश किये हैं लिंक मैं आपको description में डिलवा दूँगा अलग से actually playlist भी बनी हुई है तो आप उन सभी parts को भी देख सकते हैं ये कुछ मेरे बारे में जानकरी My name is Robin तो चलिए हम अपने इस part को start करेंगे तो पहला है आपके सामने brown study तो देखिए brown study की मैं बात करूँ ये actually 16th century पर एक play यूज किया जाता था एक play लिखा गया था जिसका नाम था dice play अब उस dice play से आपका ये idiom निकल कर आया था वहाँ पर इस phrase को यूज किया गया था brown study को जहां पर एक व्यक्ति को इस तरीके से represent किया जा रहा था कि वो दिन में क्या करता था सपने देखता रहता था तो जहां पर भी वो सपने देखता था उसको इस तरीके से address किया जाता था that he was brown studying तो brown study का अर्थ होता है reverie यानि कि दिन में सपने देखना या फिर daydream जो कि आपको सीधे सीधे मतलब पता चलता है example he could not follow this significance of my offer यानि कि वो मेरे offer की significance को follow ही नहीं कर पाया वो क्या था वो एकदम दिन में सपने देखता रहता था he was not realistic वो सिर्फ ख्यारली पुलाव पकाता रहता था ठीक है तो ये हो गया आपका brown study जिसका अर्थ होता है दिन में भी सपने देखना लिया करते थे बैंक पर usually लोग भरोसा कर लिया करते थे कि ये हमारा जो पैसा है उसे ये safely रखेंगे तो बैंक ओन का जो इडियम अर्थ निकलता है वो होता है किसी पर depend होना या फिर किसी पर विश्वास करना example the rich always bank on money to get things done तो जो rich होते हैं वो क्या करते हैं हमेशा depend करते हैं किस पर money पर ताकि अपने वो काम को आसानी से करा पाएं अगर उन्हें लगता है कि इनके पास पैसा है तो उनके पास सारा जहां उन्होंने अपना कर लिया है तो ये होगी आपका bank on next है आपका blaze the trail तो दीके blaze the trail का ये EDM earth आपको निकल कर आता है Brazil से Brazil में usually क्या होता था किसी भी चीज की शुरुआत करने पर वहां की tribes जो वहां के trails होते थे यानि कि जंगल में कोई भी bark में क्या करते थे चोटी चोटी आगे लगा देते थे it was a sign of starting something यानि कि किसी moment को अगर start करना होता था तो वह इस तरीके की चीजें करते थे तो EDM आपका निकला यहां पर blaze the trail जिसका अर्थ आपका होता है कि किसी moment को start करना एक्जामपल सुरेंद्रिनाथ बैनर जी blazed the trail of Indian national movement यानि कि सुरेंद्रिनाथ बैनर जी ने शुरुवात करी थी किसकी Indian national movement की तो यह होगी आपका blaze the trail next है आपका bull in a china shop तो देखिए यह जो EDM है यह आपका निकल कर आता है एक सैची situation जहां पर एक जंगली पशू एक बाजार में घुसाया है और वो सारी चीज़ें क्या कर रहा है बरबाद कर रहा है वो इधर से ओधर चीज़ों को एकदम बेकार तरीके से सारा एकदम उसने ना डैमेज कर रखा है पूरे market में तो यह निकल कर आता है आपका यहाँ पर that bull in a china shop यानि कि जिसका अर्थ निकलता है कि एक ऐसी situation जहां पर आप personality को आपे बोलते हैं कि वही कारण बना किसी डैमेज करने का example most of the leaders of the freedom struggle have proved bulls in a china shop तो देखिए freedom struggle के time पर जो बहुत सारे leaders थे यानि most of the leaders थे वह क्या साबित हुए वह एक reason साबित हुए कि उनकी वज़े से काफे सारा damage भी हुआ तो यह आपका idea निकल कर आया है यहां से bull in a china shop next है by the rule of the thumb यह आपका क्या होता है आपने physics में पढ़ा होगा जब आप left hand right hand thumb rule यूज करते हैं तो वह एक practical चीज होती है जहां पर आपको actual पता चल रहा होता है कि आपका current किस side में होगा आपका electrical field किस side में होगा तो वह एक practical optimism है एक practical phenomena है जहां पर आप चीजों को समझ सकते हैं तो अगर मैं आपसे बात करता हूँ by the rule of thumb तो आप बोलता है कि आप किसी चीज को practically experience कर रहे हैं वो चीज आप practically try कर रहे हैं कि आपको समझ में आए example in older times business was run by the rule of thumb तो पुराने time पर जो business चीजें हुआ करते थी जो भी business हुआ करते थे वो क्या हुआ करते थे बहुत ही practical experience के साथ हुआ करते थे next है आपका big draw तो दी के big draw का आपका अर्थ निकल कर आता है अगर आप क्या होते हैं एक पात्र होते हैं किसी attraction को अपनी तरफ खीचनी का big draw a huge source of attraction example the match between India and Pakistan is always a big draw यानि कि वो हमेशा क्या होगा एक बहुत बड़ी events साबित होगा दूसरों के लिए या फिर लोगों के लिए हर जगे के तो यह match के बारे में बात करी गई कि पर इंडिया पाकिस्तान का जो match है वो हमेशा क्या करता है बहुत बड़ा attraction साबित होता है तो यहां से आपका idea मिकला big draw next है आपका broken read तेखिए अगर मैं किसी भी human की बात करूँ read usually आपके कैसे चीज़ मानते हैं जिस पर आपकी body एक support ले रखी है अगर मैं उसको तोड़ दू तो वो क्या हो जाएगा आपको एक broken read हो जाएगा यानि कि something which was supporting you earlier now आपने क्या कर दिया है उसको एकदम खतम कर दिया है it has gone failed now तो broken read का अर्थ होता है support जो की अब fail हो चुकी है example when he needed help his friend proved a broken read यानि कि जब उसको help की जरूरत थी तो उसके friend क्या हुए उसके friend वहाँ पर नहीं present हुए उन्होंने अपनी support को क्या किया पीछे खींच लिया और उसको support नहीं मिल पाई so now they proved as a broken read यानि कि वो support जिस पर उसको विश्वास था वो fail हो गई तो ये हो गया आपका broken read next आपका by the skin of the teeth तो देखिए तो आसान है अगर आप इस चीज को ऐसे भी समझना चाहें अगर आप teeth की skin को you know analysis करना पाएं चाहें तो आप किसी बहुत ही ऐसी चीज को analysis कर रहे हैं जो कि बहुत ही narrow है और छोटी है insignificant kind of situation में पहुँच गई है बहुत ही कम margin है वहाँ पर example he escaped death in the accident by the skin of the teeth तो उसने death को क्या किया उसने death को escape किया जो भी accident में उसकी हुई थी किस तरीके से बहुत ही मामूली तरीके से बच गया था मतलब बस बच ही बच गया ठीक है तो ये हो गया आपका by the skin of the teeth so this was the part जो कि आपका relate करा था SP बख्षी के 20 से start होने वाले EDM से ये आपका 5th part था अगर आपको ये part पसंद आया तो please do like it, share करें video को, subscribe करें channel को telegram और instagram के link आपको description में मिल जाएंगे आप वहाँ पर जाकर इन दौनों चीज़ों को follow कर सकते हैं जहां पर आपको regular videos, links, सब चीज़े provide कराये जाती हैं इसके साथ साथ Unacademy पर आपके batches चलते रहते हैं जैसे अभी ongoing में SSC, CGL, CHSL 2020 के batches launch हो चुके हैं, CGL mains आपका वहाँ पर batch जल रहा है, MTS का batch launch हो चुका है, Steno का batch launch हो चुका है तो उन सभी batches को वहाँ पर जाकर आप use कर सकते हैं और आप अगर discount लेना चाहते हैं तो आप SSC, YT code यूज़ कर सकते हैं या फिर आप Robin.bsr code यूज़ करके discount पा सकते हैं तो दोनों ही code में से आप कोई भी code यूज़ करें, आपको discount मिरेगा, but please आप वहाँ पर जाएं और अच्छी खासी एक pattern को multiple of educators को वहाँ पर जाकर follow करें और अपनी तियारी को एक सही direction दें मैं next part में मिलता हूँ, आपसे अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you